Hindi Sahitya संपूर्ण घटना चक्र quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरा चैनल पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, हम कर रहे हैं हिंदी Net JRF परीक्षा चयनित विषय आधारित प्रश्न जून 2009 से जुलाई 2018 तक के प्रश्न पत्र। दोस्तों, आज हम करेंगे दिसंबर 2013 का द्वितीय प्रश्न पत्र। तो चलिए देखते हैं प्रश्न। गौर करेंगे, प्रश्न है कॉमरेड का कोट, कॉमरेड का कोट किसकी रचना है? ध्यान रहे सृंजय की, सृंजय की रचना है कॉमरेड का कोट। अगला प्रश्न, उक्ति व्यक्ति प्रकरण, उक्ति व्यक्ति प्रकरण इसके लेखक कौन है? ध्यान रहे दामोदर शर्मा, दामोदर शर्मा की रचना है उक्ति व्यक्ति प्रकरण, ठीक है, और यह एक व्याकरण ग्रंथ है। अगला प्रश्न, श्यामा स्वप्न, श्यामा स्वप्न इसके लेखक कौन है? तो ध्यान रहे ठाकुर जगमोहन सिंह, ठाकुर जगमोहन सिंह की रचना है श्यामा स्वप्न। अगला प्रश्न, मेरी तेरी उसकी बात, मेरी तेरी उसकी बात इसके लेखक कौन है? तो ध्यान रहे यशपाल, यशपाल की रचना है मेरी तेरी उसकी बात। अगला प्रश्न, अवधी, ब्रज, बुंदेली, कन्नौजी इनमें से पश्चिमी हिंदी वर्ग की बोली नहीं है। तो ध्यान रहे अवधी, अवधी पश्चिमी हिंदी वर्ग की बोली नहीं है, ठीक है। बाकी ब्रज, बुंदेली, बुंदेली को हरियाणी भी कहते हैं, फिर है कन्नौजी, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे ब्रज, बुंदेली, कन्नौजी, ठीक है, ये सभी पश्चिमी हिंदी वर्ग की बोली हैं, ठीक है। एक बात मैंने आपको बोली बोली अभी दोस्तों कि बुंदेली को हरियाणी कहते हैं, तो हरियाणी नहीं कहते हैं, हरियाणी भी, ठीक है, इसमें सम्मिलित बोली है, किसमें? पश्चिमी हिंदी में, ठीक। तो ध्यान रखेंगे पांच बोलियां आती हैं इसके अंतर्गत, पांच भाषाएं, ठीक, ध्यान रखें। एक है खड़ी बोली, एक है हरियाणी, एक ब्रज, एक बुंदेली और एक कन्नौजी, ठीक है। खड़ी बोली को ही कौरवी के नाम से भी जानते हैं और हरियाणी का एक अन्य नाम भी है, मैं अभी भूल रही हूँ, ठीक है। भाषा वाला अगर वीडियो देखना है आपको तो मेरे घटना चक्र के वीडियो देख लें, डिटेल में चीजें बताई हुई हैं, ठीक। अगला प्रश्न है, ध्यान दें, मूर्धन्य, तालव्य, दंते तथा ओष्ठे इनमें से श, श से शलगम इस ध्वनि का उच्चारण किस स्थान से होता है? तो ध्यान रखें तालव्य स्थान से, तालव्य स्थान से, ठीक है, ध्यान रखेंगे इसका भी फॉर्मूला मैंने करा रखा है घटना चक्र वाले वीडियो में, कैसे करते हैं कचट तप, ठीक है। यहाँ डाउन से टॉप तक जाते हैं और क, फिर चा, फिर टा, फिर ता और फिर पा, कचट तप ऐसे चलेगा, ठीक है। कंठ तालु, ठीक है, ऐसे इस तरीके से, और सबसे ऊपर होता है ओष्ठ्य, ठीक। तो ध्यान रखेंगे दोस्तों, एक बार आपके पास समय हो तो घटना चक्र के वीडियो जरूर देखो, आपको इतना सारा कंटेंट मिलेगा और इतनी सारी इंफॉर्मेशन वहां से मिलेगी, आपको किसी भी विषय में दिक्कत नहीं आने वाली है, ठीक है। बाकी ये प्रश्न पत्र भी देखते रहें। तो जरा ध्यान दें, प्रश्न था हमारा मूर्धन्य, तालव्य, दंते तथा ओष्ठ्य में से श, श ध्वनि उच्चारण स्थान कौन सा है, श ध्वनि का उच्चारण स्थान कौन सा है? तो ध्यान रखें तालव्य, ठीक है, तालव्य। अगला प्रश्न है भाषा और समाज। भाषा और समाज के लेखक कौन है? तो रामविलास शर्मा। रामविलास शर्मा की कृति है भाषा और समाज। अगला प्रश्न, अनुमितिवाद किसकी अवधारणा है? तो ध्यान रखें आचार्य शंकुक की, यानी कि भट्ट शंकुक की अवधारणा है अनुमितिवाद, ठीक है। फिर है अगला प्रश्न, उत्तर संरचनावाद। उत्तर संरचनावाद इसके मुख्य विचारक कौन है? तो ध्यान रखें सस्यूर, सस्यूर, ठीक है, सस्यूर लिखा है, सस्यूर भी आता है लिखा हुआ, ठीक है। तो फर्नी फर्डिनांड द सस्यूर, कुछ इस तरह से नाम है इनका, ध्यान रखें। उत्तर संरचनावाद के मुख्य विचारक हैं, पाश्चात्य विचारक हैं सस्यूर। अगला प्रश्न, अर्ध कथानक किसकी रचना है, किस भाषा में रचना है? तो ध्यान रखें ब्रज भाषा की रचना है अर्ध कथानक, ठीक है, अर्ध कथानक। फिर है अगला प्रश्न, नागफनी, जूठन, अपनी खबर, मुर्दैया, इनमें से दलित आत्मकथा कौन सी नहीं है? तो ध्यान रखें अपनी खबर पांडे बेचन शर्मा की रचना है अपनी खबर, जिसमें जो कि आत्मकथा यानी दलित आत्मकथा नहीं है। इसके अलावा नागफनी, जूठन ओम प्रकाश वाल्मीकि जी की और मुर्धैया, ठीक है, मुर्दैया शिव प्रसाद सिंह जी की, ये सभी दलित आत्मकथा हैं। अगला प्रश्न है, उज्जवल वरदान चेतना का सौंदर्य जिसे सब कहते हैं, क्या है पंक्ति? उज्जवल वरदान चेतना का सौंदर्य जिसे सब कहते हैं, यह पंक्ति कहाँ से ली गई है? तो ध्यान रखें कामायनी के लज्जा सर्ग से, ठीक है, कामायनी के लज्जा सर्ग से ली गई पंक्तियां हैं। और कामायनी में कितने सर्ग हैं ये सभी आपको पता होने चाहिए, ठीक है, और क्रम से पता होने चाहिए। कभी-कभी इनके सर्ग को, को भी क्रम में लगाने के लिए प्रश्न आ जाता है, ठीक है। और कामायनी किसकी रचना है? तो ध्यान रहे जयशंकर प्रसाद की रचना है कामायनी, ठीक है, महाकाव्य है ये एक।
अगला प्रश्न है, जरा ध्यान दे दोस्तों, सुनई कथा कौन निर्गुण की? क्या है पंक्ति? सुनई कथा कौन निर्गुण की, रची पची बात बनावत, रची पची बात बनावत, सगुण सुमेरु प्रगट देखियत, सगुण सुमेरु प्रगट देखियत, तुम तृण की ओट दुरावत, तुम तृण की ओट दुरावत। ये पंक्तियां किसकी हैं? तो सूरदास की पंक्तियां हैं। किसकी? सूरदास की पंक्तियां हैं। ठीक है, ध्यान रखेंगे, सगुण कृष्ण धारा के, ठीक है, सगुण काव्य धारा के कवि थे कौन? सूरदास। ठीक, सगुण सुमेरु प्रगट देखिए तुम तृण की ओट दुरावत। ठीक, याद रखें पंक्तियों को। अगली पंक्ति है, कथन है, कितना अनुभूतिपूर्ण था वह एक क्षण का आलिंगन, कितना अनुभूतिपूर्ण था वह एक क्षण का आलिंगन। यह कथन किसका है? तो ध्यान रखें, जयशंकर प्रसाद का प्रसिद्ध नाटक है ध्रुव स्वामिनी, जिससे लिया गया कथन है। ठीक है, ध्रुव स्वामिनी और इनकी ख्याति का आधार भी है। ठीक है, कामायनी, ध्रुव स्वामी, ध्रुव स्वामिनी जयशंकर प्रसाद की प्रसिद्ध रचनाएं हैं दोस्तों। ठीक, तो ध्यान रखें, कितना अनुभूतिपूर्ण था वह एक क्षण का आलिंगन, यह कथन किसका है? ध्रुव स्वामिनी का। अगला प्रश्न है, आखिरी कलाम, आखिरी कलाम इस काव्य का प्रतिपाद्य विषय क्या है? तो ध्यान रखें, इस्लाम दर्शन, इस्लाम दर्शन आखिरी कलाम काव्य का प्रतिपाद्य विषय है। ठीक है, अगला प्रश्न है, तद्भव पत्रिका, तद्भव पत्रिका का प्रकाशन स्थल क्या है? तो ध्यान रखें, लखनऊ, लखनऊ तद्भव पत्रिका का प्रकाशन स्थल है। अगला प्रश्न है, व्योमकेश दरवेश, व्योमकेश दरवेश के लेखक कौन है? तो ध्यान रखें, विश्वनाथ त्रिपाठी, विश्वनाथ त्रिपाठी की रचना है व्योमकेश दरवेश। अगला प्रश्न है, ध्यान दें, जगदीश गुप्त, सुमन राजे, नागा अर्जुन तथा शंभुनाथ सिंह, इनमें से अज्ञेय संपादित, अज्ञेय द्वारा संपादित चौथा सप्तक, चौथा सप्तक में किसका समावेश किया गया है? तो ध्यान रखें, सुमन राजे, सुमन राजे अज्ञेय द्वारा संपादित चौथा सप्तक में सम्मिलित कवि हैं। ठीक है, कवित्री हैं सुमन राजे, ध्यान रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है। ठीक है, और यहाँ पर देखें, जगदीश गुप्त, नागार्जुन, शंभुनाथ सिंह। ठीक है, ये ये नहीं है किसमें? चौथे सप्तक में। कौन है? सुमन राजे। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे।
अगला प्रश्न है, अथातो घुमक्कड़ जिज्ञासा, अथातो घुमक्कड़ जिज्ञासा ये किस विधा की रचना है? तो यात्रा वृत्तांत है। ठीक है, यात्रा वृत्तांत है किसका? ये है राहुल सांकृत्यायन जी का। उन्हें घुमक्कड़ जिज्ञासा कहा गया है, इसीलिए अथातो घुमक्कड़ जिज्ञासा यात्रा वृत्तांत है। ठीक है, किसका? राहुल सांकृत्यायन जी का। अगला प्रश्न है, लेखकों का जन्म के अनुसार सही अनुक्रम क्या है? तो जरा ध्यान दें, सबसे पहले लेखक हैं राजा लक्ष्मण सिंह जी, इनका जन्मकाल है 1826 से अठारह सौ छियानवे ईस्वी, 1826 से अठारह सौ छियानवे ईस्वी। फिर है बालकृष्ण भट्ट जी, बालकृष्ण भट्ट जी, इनका समय है 1844 से 1914 ईस्वी, 1844 से 1914 ईस्वी। फिर है प्रताप नारायण मिश्र जी, प्रताप नारायण मिश्र जी, इनका समय क्या है? 1856 से अठारह सौ चौरानवे ईस्वी, 1856 से अठारह सौ चौरानवे ईस्वी। फिर है बाल मुकुंद गुप्त जी, बाल मुकुंद गुप्त जी, इनका समय क्या है? 1932 से उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी, 1932 से उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी। तो ध्यान रखें, सबसे पहले राजा लक्ष्मण सिंह, इनका समय 1826 से अठारह सौ छियानवे ईस्वी। फिर है बालकृष्ण भट्ट, इनका समय 1844 से 1914 ईस्वी। फिर है प्रताप नारायण मिश्र जी, इनका समय है 1856 से अठारह सौ चौरानवे ईस्वी। फिर है बाल मुकुंद गुप्त जी, इनका समय है 1932 से उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी। ठीक है, अगला प्रश्न है दोस्तों, ध्यान दें, क्या है प्रश्न? कृतियों का काल के आधार पर सही अनुक्रम क्या है? तो सबसे पहले कृति है रसिक प्रिया, जिसका समय है पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी, रसिक प्रिया पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी। फिर है श्रृंगार मंजरी 1630 ईस्वी, 1630 ईस्वी। फिर है षड ऋतु वर्णन 1650 ईस्वी, षड ऋतु वर्णन 1650 ईस्वी। फिर है रस रहस्य, रस रहस्य सोलह सौ इकहत्तर ईस्वी, सोलह सौ इकहत्तर ईस्वी। ठीक है, एक बार फिर से सुने, रसिक प्रिया पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी, ठीक है, किसकी है? केशवदास की। फिर है श्रृंगार मंजरी, ठीक है, श्रृंगार मंजरी किसकी? भानुदत्त की है जहां तक है, ठीक, 1630 ईस्वी। फिर है षड ऋतु वर्णन 1650 ईस्वी। फिर है रस रहस्य 1671 ईस्वी। ठीक है, अगला प्रश्न है मनोवैज्ञानिक उपन्यासों का सही अनुक्रम क्या है? तो ध्यान दें, सबसे पहले उपन्यास है कल्याणी, कौन सा? कल्याणी। कब आया? उन्नीस सौ उनतालीस में, उन्नीस ईस्वी में। ठीक, फिर है सन्यासी, कौन सा? सन्यासी 1940 ईस्वी, 1940 ईस्वी। फिर है अजय की डायरी, अजय की डायरी, देखो डायरी लिखा है लेकिन ये क्या है? ये एक उपन्यास है, अजय की डायरी। फिर है अपने अपने अजनबी, अपने अपने अजनबी कब आया? 1961 में आया हुआ उपन्यास है अपने अपने अजनबी। एक बार फिर से सुने, सबसे पहले कल्याणी उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी, फिर है सन्यासी 1940 ईस्वी, फिर है अजय की डायरी 1960 ईस्वी, फिर है अपने अपने अजनबी 1961 ईस्वी। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रकाशन के अनुसार नाटकों का सही अनुक्रम क्या है? तो सबसे पहले देखते हैं द्रौपदी नाटक। द्रौपदी नाटक किसका है? सुरेंद्र वर्मा जी का। कब आया? 1972 ईस्वी में, 1972 ईस्वी में। फिर है कथा एक कंस की, कथा एक कंस की, ये कब आया? 1976 ईस्वी में, 1976 ईस्वी में, 1976 ईस्वी। फिर है भीष्म साहनी जी का नाटक कबीरा खड़ा बाजार में, कबीरा खड़ा बाजार में कब आया? 1981 ईस्वी में, 1981 ईस्वी। फिर है कोर्ट मार्शल, किसका नाटक है? स्वदेश दीपक जी का, स्वदेश दीपक जी का नाटक है कोर्ट मार्शल। कब आया? 1991 ईस्वी में, 1991 ईस्वी में। ठीक है, एक बार फिर से सुने दोस्तों, द्रौपदी उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी, फिर है कथा एक कंस की 1976 ईस्वी, फिर है कबीरा खड़ा बाजार में, बाजार में 1981 ईस्वी, फिर है कोर्ट मार्शल 1991 ईस्वी। ठीक, अगला प्रश्न है प्रकाशन के अनुसार इन पत्रिकाओं का सही अनुक्रम क्या है? तो सबसे पहले बालकृष्ण भट्ट की पत्रिका हिंदी प्रदीप कब आई? 1877 ईस्वी में, 1877 ईस्वी में। फिर आई प्रताप नारायण मिश्र जी की पत्रिका ब्राह्मण, कौन सी? ब्राह्मण, कब आई? 1883 ईस्वी में, 1883 ईस्वी में। फिर है चांद पत्रिका, कौन सी? चांद पत्रिका कब आई? 1922 ईस्वी में, 1922 ईस्वी में। फिर है हंस पत्रिका, हंस पत्रिका कब आई? 1930 ईस्वी में, 1930 ईस्वी में। ठीक है, एक बार फिर से सुने, हिंदी प्रदीप 1877 ईस्वी, फिर है ब्राह्मण पत्रिका 1883 ईस्वी, फिर है चांद पत्रिका 1922 ईस्वी, फिर है हंस पत्रिका 1930 ईस्वी। ठीक है, ध्यान रखेंगे।
अगला प्रश्न है, ध्यान दे दोस्तों, काल के अनुसार कृतियों का सही अनुक्रम क्या है? तो सबसे पहले कृति स्वयंभू की कृति है पौमचर्यु, इसका समय है आठवीं शती, पौमचर्यु। फिर है दलपति विजय की कृति खुमान रासो, खुमान रासो कब आई? नौवीं शती में, नौवीं शती में खुमान रासो। फिर है किसकी? नरपति नाले की रचना है बीसल देव रासो। ठीक है, बारह मासा वर्णन सबसे पहले इसी में मिला है। ठीक है, ध्यान रखें, बीसल देव रासो कब आई? बारहवीं शती में, बारहवीं शती में। फिर है चंदन बाला रास, चंदन बाला रास किसकी कृति है? तो दोस्तों आसगु की रचना है चंदन बाला रास, आसगु। ठीक है, कवि। तेरहवीं शती इसका समय है, कितना? तेरहवीं शती। तो ध्यान रखें, सबसे पहले पौंचरियु आठवीं शती, फिर है खुमान रासो नवीं शती, फिर है बीसल देव रासो बारहवीं शती, फिर है चंदन बाला रास तेरहवीं शती। तो ध्यान रखेंगे दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं। अगला प्रश्न है, काल के अनुसार आचार्यों का सही अनुक्रम क्या है? तो सबसे पहले आचार्य वामन, इनका समय क्या है? आठवीं शती। ठीक है, क्या समय है दोस्तों? आठवीं शती समय है आचार्य वामन का। और सातवीं किसका है? आचार्य दंडी का समय है, सातवीं शताब्दी। और छठवीं शताब्दी किसका है? आचार्य भामे, भामे का, आचार्य भामे का समय है छठवीं शताब्दी। ठीक है, ध्यान रखें। अब देखें यहाँ पर आचार्य भोजराज, इनका समय क्या है? ग्यारहवीं शती, ग्यारहवीं शती। ठीक है, आचार्य भोजराज। और क्षेमेंद्र का समय भी यही है, ग्यारहवीं शती। फिर है दोस्तों आचार्य रुय्यक, इनका समय क्या है? बारहवीं शती। आचार्य रुय्यक का समय क्या है? बारहवीं शती। फिर है आचार्य विश्वनाथ, आचार्य विश्वनाथ, इनका समय क्या है? चौदहवीं शती, चौदहवीं शती इनका समय है। और सत्रहवीं शती किसका है? तो ध्यान रखें पंडित राज जगन्नाथ का। ठीक है, जगन्नाथ का ध्यान रखेंगे। ठीक है, जगन्नाथ दास रत्नाकर। ठीक, ध्यान दे, सबसे पहले क्या है? वामन आठवीं शती, भोजराज ग्यारहवीं शती, फिर है आचार्य रुय्यक बारहवीं शती, फिर है आचार्य विश्वनाथ चौदहवीं शती। याद रखेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न है, ग्रंथों का काल के आधार पर सही अनुक्रम क्या है? तो सबसे पहले काव्यादर्श किसकी है? आचार्य दंडी की रचना है काव्यादर्श, जिसका समय क्या है? छठवीं शती, छठवीं शती। फिर है आनंदवर्धन, जिनकी रचना है ध्वन्यालोक, क्या है समय इसका? नौवीं शती, नौवीं शती ध्वन्यालोक। फिर है काव्य प्रकाश, मम्मट की रचना है काव्य प्रकाश, क्या समय है? ग्यारहवीं शती, ग्यारहवीं शती। फिर है साहित्य दर्पण, आचार्य विश्वनाथ की रचना है साहित्य दर्पण, चौदहवीं शती, चौदहवीं शती। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे आचार्य दंडी का समय इस पुस्तक के अनुसार छठवीं शती दिया गया है, कहीं कहीं सातवीं शताब्दी भी है, ठीक। और ध्यान रखेंगे ध्वन्यालोक, इसका समय क्या दिया है? नवी शती, ठीक। काव्य प्रकाश का समय ग्यारहवीं शती, साहित्य दर्पण का समय चौदहवीं शती, ठीक है। ये सभी रचना एवं रचनाकार याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, चरण में मात्राओं की संख्या कम से अधिक के आधार पर मात्रिक छंदों का सही अनुक्रम क्या होता है? तो कम से अधिक यानी बढ़ते क्रम में, ठीक है। तो सबसे पहले चौपाई, चौपाई छंद होता है सोलह मात्राओं का, ठीक है। और कैसा छंद है? मात्रिक छंद है, ध्यान रखें। फिर है पीयूष वर्ष, इसमें कितने छंद होते हैं, कितनी मात्राएं होती हैं? उन्नीस। फिर है रोला छंद, चौबीस मात्राएं होती हैं। फिर है गीतिका, इसमें छब्बीस मात्राएं होती हैं। तो दोस्तों ध्यान रखें, चौपाई सोलह मात्राएं, पीयूष वर्ष उन्नीस मात्राएं, रोला छंद चौबीस मात्राएं, गीतिका छंद छब्बीस मात्राएं, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे इन सभी छंदों को, ये सभी मात्रिक छंद हैं, ठीक। और अगर छंदों से संबंधित आपको मेरे वीडियो देखने हैं तो दोस्तों घटना चक्र की playlist को देखें, उसके अंतर्गत, ठीक है, उसके अंतर्गत आपको मिलेंगे क्या? छंद, अलंकार, जितना भी व्याकरण है कंप्लीट व्याकरण मिलेगा आपको। और साथ ही साथ आपको साहित्य, जो Hindi sahitya है वह पूरा आपको वहां मिल जाएगा, ठीक है। तो आप क्रम से सभी वीडियोस को देखते जाएं, ठीक है। टारगेट सेट कर लें, डेली आपको कितने वीडियोस देखने हैं, लेकिन ध्यान रखना अगर आप पांच वीडियो दे, आज देख रहे हैं तो आप अगर कल देखें अगले पांच वीडियो, तो उससे पहले वाले जो आपने पांच वीडियो देखे थे आपको उसकी रिवीजन भी करनी है, ठीक है। फिर आपको अगले दिन भी ऐसा ही करना है। तो आपका ये पैटर्न रहना चाहिए जिससे कि आप जो कुछ पढ़ रहे हैं वो रिवाइज भी होता रहे, रहे और जो कुछ नया पढ़ रहे हैं वो साथ ही साथ ऐड होता रहे, ठीक है। रिवाइज करने से चीजें रिकॉल होती हैं, ठीक है। वे बात भी याद होगी आपको, करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसदी आवत जात के सिल पर परत निशान, ठीक है। यानी कि अभ्यास करने से, ठीक है, जिस तरह से एक रस्सी को बार बार घिसने से पत्थर पर भी निशान पड़ जाते हैं, तो दोस्तों अभ्यास करने से सफलता जरूर मिलती है, ठीक है। तो ध्यान रखना इस बात को, जितना ज्यादा आपका कठिन परिश्रम होगा, जितना समय आप अपने आप को देंगे, ठीक है, सफलता आपके उतने करीब होगी, ध्यान रखें इस बात को। अगला प्रश्न है, ध्यान दें दोस्तों, प्रकाशन के अनुसार उपन्यासों का सही अनुक्रम क्या है? तो जरा ध्यान दें, सबसे पहले श्रद्धा राम फुलोरी जी का उपन्यास है भाग्यवती, इसका समय है 1877 ईस्वी, ठीक। फिर है अज्ञेय का उपन्यास नदी के द्वीप, क्या समय है? उन्नीस सौ बावन ईस्वी, उन्नीस सौ बावन ईस्वी। फिर है अंधेरे बंद कमरे, अंधेरे बंद कमरे मोहन राकेश, ठीक है, इनका उपन्यास है मोहन राकेश का अंधेरे बंद कमरे, कब आया? उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी। फिर है वे दिन, वे दिन कब आया? उन्नीस सौ चौसठ ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है वे दिन। तो ध्यान दे दोस्तों, सबसे पहले भाग्यवती अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी, यानी 1877। फिर है नदी के द्वीप उन्नीस सौ बावन ईस्वी, फिर है अंधेरे बंद कमरे उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी, फिर है वे दिन उन्नीस सौ चौसठ ईस्वी। ठीक है, तो ये सभी प्रकाशन के अनुसार उपन्यास सही अनुक्रम में हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, गौर करेंगे दोस्तों, सही सुमेलित प्रश्न है, क्या है? पत्रिका है और संपादक है। तो जरा ध्यान दें, सबसे पहले कवि वचन सुधा पत्रिका, जिसके संपादक कौन है? बाबू हरीशचंद्र। फिर है पत्रिका ब्राह्मण, जिसके संपादक कौन है? प्रताप नारायण मिश्र जी। प्रताप नारायण मिश्र जी, कानपुर से निकलती थी ब्राह्मण पत्रिका। फिर है हिंदी प्रदीप, हिंदी प्रदीप, इस पत्रिका के संपादक कौन है? तो बालकृष्ण भट्ट जी, बालकृष्ण भट्ट जी। फिर है विश्व भारती, विश्व भारती, इस पत्रिका के संपादक कौन है? तो ध्यान रखें हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। तो जरा ध्यान दें, सबसे पहले कवि वचन सुधा बाबू हरीशचंद्र, फिर है ब्राह्मण पत्रिका जिसके संपादक प्रताप नारायण मिश्र जी, फिर है हिंदी प्रदीप बालकृष्ण भट्ट की पत्रिका है, फिर है विश्व भारती हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की पत्रिका है। ध्यान रखेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न है, ध्यान दें, सही सुमेलित हैं, यहाँ कुछ कृति हैं और रचनाकार हैं। सबसे पहले कृति मैंने स्मृति के दीप जलाए, मैंने स्मृति के दीप जलाए किसकी कृति है? रामनाथ सुमन जी की, रामनाथ सुमन जी की कृति है मैंने स्मृति के दीप जलाए। फिर है दोस्तों यादों की तीर्थ यात्रा, यादों की तीर्थ यात्रा किसकी कृति है? विष्णु प्रभाकर जी की, विष्णु प्रभाकर जी की कृति है यादों की तीर्थ यात्रा। फिर है कृति वे दिन वे लोग, वे दिन वे लोग किसकी है? शिव पूजन सहाय की कृति है, शिव पूजन सहाय की। फिर है वन तुलसी की गंध, वन तुलसी की गंध किसकी कृति है? फणीश्वरनाथ रेणु जी की, फणीश्वरनाथ रेणु जी की कृति है वन तुलसी की गंध। तो जरा ध्यान दें, सबसे पहले रामनाथ सुमन, इनकी कृति मैंने स्मृति के दीप जलाए। फिर है विष्णु प्रभाकर जी, इनकी कृति यादों की तीर्थ यात्रा। फिर है शिव पूजन सहाय जी, इनकी कृति है वे दिन वे लोग। फिर है फणीश्वरनाथ रेणु, इनकी कृति है वन तुलसी की गंध। ध्यान रखेंगे। अब यहाँ एक नोट है, जरा ध्यान दें, Ugc द्वारा पूछे गए इस प्रश्न में भावों की तीर्थ यात्रा दिया गया है। तो जो प्रश्न दिया गया था उसमें था भावों की तीर्थ यात्रा, जबकि होना क्या चाहिए? यादों की तीर्थ यात्रा, यादों की तीर्थ यात्रा। ठीक है, ये सही नाम है, ध्यान रखेंगे दोस्तों। विष्णु प्रभाकर जी की रचना है यादों की तीर्थ यात्रा।
तो दोस्तों, हमारा आज का ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। Thanks for watching. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।